पकौड़े खाने का एक अलग ही मज़ा है और इस lockdown में आप paneer और अंडे के पकौड़े खा ले तो क्या मज़ा आ जाए, नहीं? तो आइए देखते हैं कैसे बनाते हैं इसे। सबसे शुरुआत करते हैं चटनी से। तो ये सारी चीज़ें मैं चटनी में यूज़ करूँगा। छोटे काट लिए हैं और इसे मिक्सी में डाल दिया है। में थोड़े से डालेंगे हम नमक। और क्या नॉर्थ में, मैं खासकर बिहार से हूँ, तो हमने चटनी में थोड़ा सा सरसों तेल यूज़ करते हैं। ये आप डाल भी सकते हो, नहीं भी डाल सकते हो, क्योंकि कड़वापन काफ़ी लोगों को पसंद नहीं होता, पर अगर आप डालें तो इससे स्वाद एनहांस हो जाता है चटनी का। बस अब क्या सबको डाल के पीस देना है। चटनी तैयार हो गई हमारी। है paneer, ये गोवर्धन paneer है। बॉईल भी करना है तो इन छोटे क्यूब्स में काट लेंगे। paneer को एक साथ उबालने के लिए रख दिया है और ये हम थोड़े 5 से 7 मिनट के लिए करेंगे, जिसमें ये ऑलमोस्ट उबल जाएंगे। तब तक हम अपनी कोटिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो कोटिंग के लिए आप बेसन थोड़ा सा पहले डाल लें, फिर इसमें थोड़ा सा कॉर्नस्टार्च या थिन अरारोट, इससे कड़कपन आती है, थोड़ी पकौड़ों में कड़कपन आती है। फिर इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे नमक, और ज़्यादा मत डालना क्योंकि बेसन ऑलरेडी नमकीन होता है, तो आपने थोड़ा सा भी ज़्यादा डाला तो बहुत ज़्यादा नमकीन हो जाएगा और मज़ा नहीं आया खाने में। अब नमक के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और लाल मिर्च, और आपको तब तक बनाना है जब तक ये हल्का सा गाढ़ा ना हो जाए, ठीक बिल्कुल इस तरह से। गरम कर चुके हैं पहले ही, तो जैसे ये फुल फ्लेम में गरम हो जाए भाई इसमें हम अपने paneer को डाल देंगे। ये आप लॉट में कर सकते हो, एक साथ 5-6 डाल सकते हो। तो गरम गरम तेल में करना ताकि नीचे की कोटिंग हो जाए और फिर हमें पलटने में आसानी हो। इसे हम थोड़ा थोड़ा चलाते रहेंगे और जैसे ये गोल्डन ब्राउन से हो जाए तो आप इसे निकाल लीजिए। paneer के बनाए थे उसी तरह से हम अंडे के पकौड़े भी फ्राई कर लेंगे और ये गोल्डन ब्राउन होते ही हम इसे निकाल लेंगे। तो इस तरह से आप गार्निश कर लीजिए इसे। इस तरह से हमारे अंडे के पकौड़े और paneer के पकौड़े हो गए तैयार, और खाने में सही बता रहा हूँ बहुत ही डिलीशियस है। तो ये आप खुद भी ट्राई करना और मुझे बताना कि कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.